काक्रोच को हिंदी में तिल चठा गहते हैं काक्रोच अपनी नाख से सांस नहीं लेते हैं इनके शरीर में छोटे छोटे छिदर होते हैं जिससे वो सांस लेते हैं इसी कारण काक्रोच के सिर कटने पर भी ये सांस लेते रहते हैं दो हफते तक जिंदा रह सकते हैं आखिर में इनकी मौत प्यास की वजय से हो जाती है कॉक्रोच के खून का रंग सफेद होता है आपको सुनकर आश्चरे होगा कि कॉक्रोच एक ऐसा चीव है जिसके 18 गुटने होते हैं और इनकी टांग तूटने पर फिर से नहीं उग जाती है ये तीन किलोमेटर प्रती गंटे की रफ्तार से दोड़ सकते हैं अगर आप एक या दो इंच के कॉक्रोच से इडर जाते हैं तो अमेरिका में कभी मच जाईएगा क्योंकि वहाँ 4 इंच या इससे भी लंबे कॉक्रोच पाये जाते हैं विशो का सबसे बड़ा कॉक्रोच साउथ अमेरिका का था जो 6 इंच बड़ा था और चीन और थाइलेंड में तो इन्हें फ्राई करके भी खाया जाते हैं कॉक्रोच बच्चों में एलर्जी और अस्तमा के लिए सबसे ज़्यादा जिमेदार होते हैं कॉक्रोच जहां रहते हैं वहां 33 सलग अलग परकार के वैक्टरिया फैलाते हैं और यह मुख्यत है कीचन में ही पाये जाते हैं अगर ऐसी छोटी और रोचक जानकार यह आपको पसंदा तो फैक्टर फ्रेंडी चनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा